गुड मॉनिंग दोस्तों बेलकम टू आवर यूटूब चैनल अंकिति स्टडी आईक्यू आज है 22 मार्च 2020 आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टन कुश्चन होंगे मैं इस वीडियो में डिसकस करूंगा और वीडियो के अंत में आप लोगों से क्वेस्चन भी पूछूं तो इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिए और इस वीडियो का पीडिया फाइल आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं तो आईए स्टार्ट करते हैं आज के पहले कुश्चेन से सुप्रिम कोट ने किस सेना में महिलाओं की स्थाई कमीशन दिये जाने के फैसले को मंजूरी दी है तो अभी हाली में सुप्रिम कोट ने नव सेना में महिलाओं के अस्थाई कमीशन दिये जाने के फैसले को मंजूरी दी है यानि कि इस क्वेस्चन का आप्सन नमबर एस ह यह फैसला नवसेना ने लिया है तो नवसेना के बारे में हम लोग जान लेते हैं भारती नवसेना को इंगलिस में हम लोग इंडियन ने भी बोलते हैं और भारती नवसेना का मुख्याले भारत की राजधानी नई दिल्ली में है और नवसेना दिवस हर साल 4 दिसंबर को मनाय जाता है नव सेना अध्यच बरतमान समय में एड्मिरल करमबीर सिंग जी है अब इसी से रिलेटेड कुछ और महत्पूर सेना प्रमुकों के नाम जान लेते हैं जो की एकजाम पॉइंट आफ व्यू से काफी इंपोर्टेंट कुश्चन है नए उप सेना प्रमुक बरतमान सम बने हैं जनरल बिपिन रावत वायु सेना एयर फोर्स के अध्यच है एयर चीफ मार्सल राकेश कुमार भदवरिया भारती टटर अच्छक बल के अध्यच बरतमान समय में कुष्ड स्वामीन नटराजन जी है राष्ट्री सुरच्छा गाइड के अध्यच अनूप कुमार सिंग है भारती रेलवे सुरच्छा बल यानि की आरपीयफ के महानिदेशक बरतमान समय में अरुड कुमार है केंद्री अध्योगिक सुरच्छा बल यानि की CISF के अध्यच राजेश रंजन जी है केंद्री रिजर्व पुलिस बल सी आरपीयफ के अध्यच आनंद प्रका समाहिस्वरी है ससस्त्र सीमा बल यानि की SSB के महानिदेशक राजेश चंद्र है आगे वड़ने से पहले आप सभी लोगों से निवेदन है दोस्तों अगर अभी तक आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और असी में लगे वेल आइकन बटन को भी प्रेस कर लीजिए जिससे की आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास पहुचते रहें आज का दूसरा क्वेस्चन है यूगांडा में भारत का अगला उच्चा यूप्त किसे निउप्त किया गया है तो अभी हाल ही यूगांडा में भारत का अगला उच्चा यूप्त ए अजय कुमार को निउप्त किया गया है यानि कि इस क्वेस्चन का आप्सन नमबर ए सही है अब दोस्तों यहां पर एक टर्म आया है उच्चा यूप्त और कहीं कहीं पर उच्चा यूप्त की जगह राज़दूत प्रतनिधी एक दूसरे के यहां उच्चा युक्त के नाम से जाने जाते हैं जैसे पाकिस्तान और आस्ट्रेलिया में भारत सरकार के प्रतनिधियों को उच्चा युक्त कहा जाता है अब सवाल यह उठता है कि राष्ट मंडल के सदस्य देश कौन कौन से देश होते हैं तो राष्ट मंडल के सदस्य देश वे देश हैं जो कभी न कभी बिट्रेन के अधीन रहे हों तो राष्ट मंडल देशों में भारती विदेश सेवा के कारियाले को उच्चा युक्त कहा जाता है तो यह भी आप लोगों को याद रखना है कि राष्ट मंडल देशों में भारत विदेश सेवा के कारियाले को उच्चा योग कहा जाता है अब दोस्टों बात कर लेते हैं राजदूत के बारे में राजदूत किसे कहते हैं राष्ट मंडल देशों के अलावा जो भी देश हैं वहाँ पर भारत सरकार के प्रतनिधी को राजदूत कहा जाता है जैसे अमेरि पूतावास कहा जाता है अब दोस्तों इस कुष्चन में यूगांडा के उच्चा यूप्त बने है ए अजय कुमार तो यूगांडा देश के बारे में भी हम लोग जान लेते हैं यूगांडा अफ्रीका महादूइप में इस्थित एक देश है जिसकी राजहानी है कमपाला और यहां की करेंसी यानि की मुद्रह है यूगंडाई सिलिंग और यूगांडा के राष्टपती है बरतमान समय में योवेरी मुसेवेनी आईए चलते हैं आज के अगले कुष्चन की तरफ आज का अगला कुष्चन है अदनान अलजुरम को किस देश के नए प्रधान मंत इरान एसिया महदूइप में इस्थितिक देश है जिसकी राजधानी है बगदाद और यहां की करेंसी है इरानी दिनार और बरतमान समय में इरान के राष्टपती है बरहाम साले आईए चलते हैं आज के अगले कुष्चन की तरफ आज के अगला कुष्चन है हाली में HSBC ब बैंक का मुख्य कारिकारी अधिकारी नोवेल क्विन को न्यूक्त किया गया है यानि कि इस क्वेस्चन का ऑप्सन नंबर सी सही है अब दोस्तों नोवेल क्विल को HSBC बैंक का मुख्य कारिकारी अधिकारी बनाया गया है तो HSBC बैंक के बारे में हम लोग जान लेते हैं HSVC Bank का पूरा नाम Hong Kong and Shanghai Wanking Corporation है इसकी अस्थापना 3 March 1865 हिस्भी में हुआ था और इसका मुख्याले है United Kingdom के London सहर में और HSVC Bank के संस्थापक है Sir Thomas सुठे लेंड और बरतमान समय में HSVC के अध्यच है Mark 2 Care आईए चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ आज का अगला क्वेश्चन है हाली में हैजटेग सेफ हैंड चैलेंज किसने सुरू किया है तो अभी हाली में हैजटेग सेफ हैंड चैलेंज डबलू याचो के द्वारा सुरू किया गया है यानि कि इस question का option number C सही है अब safe hand challenge WHO के द्वारा शुरू किया गया है दोस्तों तो WHO के बारे में हम लोग जान लेते हैं WHO का पूरा नाम है World Health Organization जिसको हिंदी में बोलते है 200 स्वास्त संगठन और इसकी अस्थापना हुई थी 7 April 1948 इस भी में और WHO का मुख्याले है स्विटिजर लेंड के जिनेवा सहर में और भरतमान समय में WHO के अध्यच है टैड्रोस एड्रोनोम अब अभी हाली में WHO ने कोरोना वाइरस को COVID-19 नाम दिया है तो यह भी आप लोगों को याद रखना है दोस्तों अब बात कर लेते हैं हाईजटेक सेफ हैंड चैलेंज है क्या इसमें लोगों को अपने हाथों को हैंड वाज से धोते हुए वीडियो बनाना है सेफ हैंड चैलेंज लिख कर अलग-अलग सोसल मीडिया पर सेयर करना है आईए चलते हैं आज के अगले क्वेस्चन की तरफ आज का अगला क्वेस्चन है भारस सरकार ने कोरोना वाइरस के बारे में जागरुकता फैलाने के लिए किस सुपर हीरो का उपियोग कर रही है तो अभी हाल ही में भारस सरकार ने कोरोना वाइरस के बारे में जागरूपता फैलाने के लिए वायू सुपर हीरो का उप्योग कर रहे है यानि की इस क्वेस्चन का आप्सन नमबर एस है अब यहाँ पर एक टर्म आया है दोस्तों सुपर हीरो इसका मतलब क्या है इसके बारे में जान लेते हैं अब सरकार दोरा बच्चों को कोरोना वाइरस के प्रतिजागरूप करने के लिए अनोखी पहल की सुरुवात की गई है और जिसके अनुसार केंद्री स्वास्त मंद्राले ने देश में कोरोना वाइरस को फैलने से रोकने के उद्देश से एक कॉमिक बुक रिलीज की है इसी कॉमिक बुक में वायू नामक सुपर हीरो का उपियोग कर रही है भारस सरका तो यानि की इस कुष्चन का आप्सन नंबर एसा ही है अब इस कुष्चन से रिलेटेड हमें सारी जानकारी पता चल गया तो आपको याद रखना है कोरोना वायरस को डबलू यचो ने महामारी 22 महामारी घोसित किया है और डबलू यचो के द्वारा कोरोना वायरस को कोविड नाइंटिन नाम दिया गया है तो यह भी आप लोगों को याद रखना है दोस्तों आईए चलते हैं आज के अगले question की तरफ, आज का अगला question है, कौन सा राज अंगदान के छेत्र में सीर्स प्रदर्सन करने वाला बन गया है, तो अभी हाली में महाराष्ट राज अंगदान के छेत्र में सीर्स प्रदर्सन करने वाला राज बन गया है, यानि कि इस question का option number A सह अंगदान करने के छेतर में सीर्ष प्रदर्शन करने वाला राज महराष्ट बन गया है दोस्तों तो महराष्ट राजी के बारे में अब हम लोग डीटेल में जान लेते हैं महराष्ट राजी की राजधानी है मुंबई और यहां के मुख्य मंत्री का उन है तो महराष्ट राजी के मुख्य मंत्री है उद्धव ठाकरे जी जो की सिवसेना पार्टी से है और महराष्ट के गवर्नर है भगत सिंको सियारी महराष्ट के उच्छ नयायले का नाम क्या है दोस्तों तो महराष्ट के उच्छ नयाले का नाम है मुंबई उच्छ नयाले और यहां के मुख्ष नयाधिस का नाम है प्रदीप नंद्रा जोग महराष्ट के च्छ पड़ोसी राज्य हैं दोस्तों जिनमें गुवा, कनाटक, तेलंगाना, च्छतिसगर, मद्प्रदेश और गुजरात इनी च्छ राज्यों से महराष्ट राज्य की सीमाएं लगती हैं आईए चलते हैं आज के अगले क्वेस्चन की तरफ, आज का अगला क्वेस्चन है हाली में क्रिसिल बोर्ड से किस ने स्थीपा दे दिया है तो अभी हाली में क्रिसिल बोर्ड से अरुन्धती भट्टाचारे ने स्थीपा दे दिया है यानि कि इस क्वेस्चन का option number D सही है अब दोस्तों यहाँ पर एक टर्म आया है क्रिसिल बोर्ड तो इसके बारे में जान लेते हैं क्रिसिल है क्रिसिल एक बैस्विक विशले सडात्मक कमपनी है जो रेटिंग अनसंधान और जोखिम और नीती सलाकार सेवाय प्रदान करती है अब क्रिसिल की अस्थापना कब हुई थी तो क्रिसिल की अस्थापना हुई थी सन 1987 बी में और इसका मुख्याले कहा है तो इसका मुख्याले है महराष्ट की राजधानी मुंबई में और बरतमाल समय में क्रिसिल के सीज़ एओ है अनसू सूईस आईए चलते हैं आज के अगले कोइस्टन की तरफ आज का अगला कोइस्चन है माई इनकाउंटर इन पालिया में नामक पुस्तक का बिमोचन किस ने किया है तो माई इनकाउंटर इन पालिया में नामक पुस्तक का बिमोचन हमारे देश के भूतपूर उपराश्ट पती हामिद हंसारी जी के द्वारा किया गया है यानि कि इस question का option number C सही है अब दोस्तों यहाँ पर बात हुआ है उपराश्ट पती हामिद हंसारी हमारे देश के भूतपूर उपराश्ट पती थे तो question यहाँ से बन सकता है कि हमारे देश के present time में उपराश्ट पती का उन है हमारे देश में present time में उपराश्ट पती M बंकाया नाइडू जी है और हमारे देश के राष्ट पती स्री रामनात कोबिंद जी है अब यहाँ पर इस्वृती इरानी का भी बात हुआ तो इस्वृती इरानी बाल विकास एम कपड़ा मंत्राले को देखती हैं अमिसा जी ग्री मंत्राले के मंत्री है और पियूस गोयल जी रेल मंत्री है आईए चलते हैं आज के अगले कोश्चन की तरफ आज का अगला कोश्चन है किस भारती राज में जनता के वीच कोविड नाइंटीन पर जागरुकता फैलाने के लिए रोबोट का इस्तिमाल किया जा रहा है तो अभी हाल ही में केरल राज में जनता के वीच COVID-19 पर जाग रुपता पहलाने के लिए रोबोट का इस्तिमाल किया जा रहा है यानि कि इस question का option number C सही है COVID-19 एक कोरोना वाइरस है जिसको नाम दिया गया है COVID-19 WHO के द्वारा World Health Organization के द्वारा कोरोना वाइरस को COVID-19 नाम दिया गया है इसे आप लोगों को याद रखना और साथ ही साथ यह भी याद रखना है WHO ने कोरोना वाइरस को बैस्विक महामारी घोसित कर दिया है अब दोस्तों या रोबोट का इस्तेमाल केरल राजी में किया जा रहा है तो केरल राजी के बारे में हम लोग डिटेल में जान लेते हैं केरल राज की राजधानी है तिरू अनंत पुरम में और यहां के मुख्य मंत्री है पिनराई विजियन जी जो की भारती कम्यूनिस्ट पार्टी से हैं और गवन्नर है आरिफ मुहम्मत खान केरल के उच्छ नयायलाई के मुख्य नयाधिस है एस माडी कुमार केरल के दो पड़ोसी राज हैं यानि की केरल राजी की सिमाएं तमिल की इस सिट हैं ये भी आप लोगों को याद रखना है दोस्तों आहिए चलते आज के अगले कुंसे की तरफ आज के अगला कुंसे है कोरोना वाइरस के कारड किस देश के फुटबाल कोच ने फ्रांस फ्रांसिस्को गार्शिया का निधन हो गया है तो कोरोना वाइरस के कारड अभी हाल ही में इस्पेन देश के फुटबाल कोच फ्रांसिस्को गार्शिया का निधन हो गया है यानि कि इस क्वेस्चन का आप तोप महादूइप में इस्थितिक देश है जिसकी राजधानी है मैड्रीड और यहां की करेंसी है यूरो और बरतमान समय में इस्पेन के प्रधान मंत्री है पेड्रो सांचेज आईए चलते हैं आज के अगले कोश्चन की तरफ आज का अगला कोश्चन है आप लोगों के ल आए गया तिस क्वेश्चन का अंस्वर आप लोगों को कमेंट बाक्स में फुल डेटेल के साथ बताना है दोस्तों तो यह रहा आज के करेंट अफेर्स का कम्प्लीट वीडियो अगर यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लग रहा हो तो इस वीडियो को अपने दोस्तो के साथ share करिए और अपने सभी study related group में भी share करिए थाइम्स फार वाचिंग इस वीडियो